दोस्तों बहुत बार यहां मेरे यूट्यूब के कॉमेंट सेक्शन में और मेरे अलग सोशल मीडिया पेजेस पे अक्सर लोगों को घलत फहमी होती है कि मैं एक एंगलो इंडियन परिवार से हूँ ट्विटर पे कई दफा मुझे लोगों ने टैग किया कि क्यों आपकी पिता टॉम ओर्टर कभी एंगलो इंडियन कम्यूनिटी की तरफ से पॉलिटिक्स में नहीं आए आपकी कम्यूनिटी को रेप्रिजेंटेशन मिलनी चाहिए राज्या सबह में या कभी जेमी भाई आप एंगलो इंडियन कम्यूनिटी के मिसाल हो और दोस्तों मेरा हर बार यही जवाब होता है कि नहीं मैं एंगलो इंडियन कम्यूनिटी से नहीं हूँ क्योंकि Anglo-Indian का मतलब है एक इनसान जो आदा Indian और आदा British या European हो, याने कि England से, मतलब mixed British और Indian खून का, और मैं एक fourth generation American हूँ, जो यहां हिंदुस्तान में पैदा हुआ, मेरे दादा, मेरे पिता, मैं और मेरे बेटा, यहां इंडिया में पैदा हुए, मेरा passport Indian है, मेरा पिता का भी passport Indian था, हम हिंदुस्तानी हैं, लेकिन कहीं से Anglo-Indian नहीं, और क्योंकि मुझे पता है कि बहुत लोग हैं हमारे देश में, जिनको Anglo-Indian शब्द का मतलब नहीं पता, और उसके आगे Anglo-Indian community के बारे में, तो मैंने सोचा, आज हम इस community के बारे में थोड़ी बात करते हैं, द मगर जैसे ये टर्म हमारे समाज में आई, इसका इतिहास समझने के लिए हमें उससे 200 साल पहले जलना पड़ेगा, एंग्लो इंडियन community की जड़ जोड़ी जाती है European से, जब 1498 में Portuguese explorer वासको डगामा हिंदुस्तान आये थे, डगामा की समुदरी जहाज कोडी कोड या उस जमाने में कैलिकर्ट जोके मैलबार कोस्ट पर है पर रुका था और वहां से पोच्चुगीज इस देश के पश्चिमी और दक्षिन एरियास में अपना राज स्तापित करने लगे, गोवा के पोच्चुगीज गवरनर अलफानसे डे अलबर करकी ने अपने लोगों से कहा कि वो हिंदुस्तानी औरतों से शादी करे ताकि उनकी संक्या और बढ़ सके और उनकी ताकत और भी मजबूत हो जाए। जो लोग पोच्चुगीज इंडियन वंच के थे उन्हें उस समय लूसो इंडियन कहा जाता था। और फिर दोस्तों ये कम्यूनिटी एंगलो इंड इंडियन कम्यूनिटी के साथ घुल मिल गई जैसे अंग्रेजों ने हिंदुस्तानियों से शादी करना शुरू किया अठारवी शताबदी में। बिटिश इस्ट इंडिया कम्पनी ने पोच्चुगीज और डच्च सेटलर से आइडिया लेके अपने इंप्लोईस को अंग्लो इंडियन बच्चे के लिए पैसे भी दिये। अठारवी शताबदी तक बिटिश सरकार ने भारत के ज्यादा हिस्सों पर कबजा कर लिया और बीसवी शताबदी तक इनका राज चलता रहा। फिर 1911 में इंडियन सेंसे के जरिये से इस टर्म को एक कैटेगोरी द इंडिया गया as a person whose father or any of whose male progenitors in the male line is or was of European descent but who is a native of India. Historians का मानना है कि इस से कुछ confusion हुआ समाज में क्यूंकि इस से पहले ये टर्म उन अंग्रेजों के लिए था जो इंडिया में रहते थे जैसे के मैंने बताया। फिर 1950 में भारत के सम्विधान में एंग्लो इंडियन कम्यूनिटी को शामिल किया गया। अफसोस की बात है कि जब भारत को 1947 में अजादी मिली और बिटिशर्स वापस अपने देश चले गए तो सारे एंग्लो इंडियन्स को वो लेके नहीं गए। अजादी के समय पे हिस्टोरियन्स का मानना है कि कुछ तीन लाख एंग्लो इंडियन्स थे हिंदुस्तान में। मगर अंग्रेजों के जाने के बाद उनकी सोशल स्टैटिस गिरनी लगी और इस कम्यूनिटी के बहुत लोग माइग्रेट हुए दूसरे यूर्पियन देशों में 1950s और 1960s में। जो एंग्लो इंडियन्स यहां इंडिया में रह गए वो ज्यादा तर एंग्लो ज्यादा और इंडियन कम थे। नहीं बोल सकती थे। और कईयों को कभी मजदूरी से लेकर सरकारी दफ्तर के काम इस से पहले ना करने के कारण मुश्किल हुआ अचानक ऐसी स्थिती में पढ़ने से। बहुत एंडियन्स को लगा के हम आदे बिटिश हैं तो हमें अंग्रेज अपने साथ लेके जाएंगे या फिर यहां हिंडुस्तान में हमें ज्यादा इज़त मिलेगी। शायद एक आइडेंटिटी क्रैसिस के कारण कुछ एंग्लो इंडियन्स कन्फ्यूज हो गए आजादी के बाद। और कहीं न कहीं इनका मार्जिनलाइजेशन का एक कारण ये भी है कि बहुत एंग्लो इंडियन्स को वेस्टर्न लाइफस्टायल जीने की चाहती पर उनकी कमाई इतनी नहीं थी कि ये सस्टेन कर सके। सेंट्रल और स्टेट लेवल के सरकार से सपोर्ट ना मिलने के कारण इस माइनॉरिटी कम्यूनिटी के कई लोगों ने फर मुश्किल समय में हिंदुस्तानियों से शादी कर ली और बेंगॉली और तमिलियन जैसे कल्चर्ज मे घुल मिल गए। आज इनके सबसे बड़े कम्यूनिटी में से हैं वेस बेंगॉल, तमिलनाडू, बिहार और कैरला। आज के दिन मुश्किल है ये कहना कि इंडिया में कितने अंग्लो इंडियन्स रहते हैं। क्योंकि 1941 के सेंसे के बाद कोई धंग की काउंटिंग नहीं पिछले साल जब Law Minister Ravi Shankar Prasad ने कहा कि इंडिया में सिरफ 296 एंग्लो इंडियन्स हैं तो All India Anglo Indian Committee ने मोधी सरकार को लिखा इसके विरोध में ये कहते हुए कि ये तो नामुम्किन है क्योंकि अलग स्टेट्स की डेटा बताती है कि इतने कम एंग्लो इंडियन्स नहीं है भार 14 सील्स मगर डिसेंबर 2019 में राजिया सबा ने निरने लिया Constitution Bill को पास करने की जिस से 10 साल तक SCST Reservation Extend हुआ लोग सबा और स्टेट असेंडियन्स में और इसी के साथ एंग्लो इंडियन्स की लोग सबा और 14 स्टेट असेंडियन्स में प्रोविजिन को रोका गया 2020 के शुरुआत तक कई assemblies में एक एंग्लो इंडियन मेंबर था जैसे के आंद्रपदेश, बिहार, 36 गर्द, जारकंड, करनाटिका, कैरला, मध्यपदेश, महराश्टर, तमिलनाडू, तैलंगना, उत्तरपदेश, उत्रकंड और वेस्पेंगॉल मगर 126 amendment के बाद अब ये नहीं रहे जिस तरह से भी आप देखें, तो एंग्लो इंडियन कम्यूनिटी मार्जिनलाइज हो गई है अंग्रेजों के राज के समय, इन्हें कई privileges मिले मगर 1947 के बाद, एक आजाद हिंदुस्तान में ये धीरे धीरे isolate होने लगे I hope आपको आज की वीडियो से देखने से कुछ सीख मिला अगर आपके पास कोई suggestions हैं, ऐसे और भी वीडियो के तो जरूर नीचे comment section में मुझे बता दीजिए और please इस channel को अगर आप तक subscribe नहीं किया आपने तो अभी वक्त कर दीजिए अगली मुलकात तक, stay safe, stay healthy, जै हिंद